अस्सलाम वालेकुम friend, Mou kitchen and lifestyle में आप सभी को स्वागत है। आज मैं बनाने जा रही हूँ रमज़ान Special Egg Biryani। Egg Biryani बनाने के लिए यहाँ पे मैंने बासमती चावल एक घंटा पहले ही भिगा के रख दिया था। दो मीडियम साइज़ का टोमेटो काट के लिया, दो मीडियम साइज़ का प्याज काट के लिया, दो तीन ग्रीन चिली काट के लिया, कुछ साबुत ग्रीन चिली ले लिया और तीन प्याज लंबा लंबा पीसेस में काट के रखा। अदरक लहसुन का पेस्ट ले लिया, पचास ग्राम रिफाइन ऑयल, दो तीन तेज़पत्ता, गोलमरीच, लौंग, दालचीनी, एलाच। एक कटोरी में तीन चम्मच दही लिया, करीब डेढ़ टेबल स्पून नमक डाल दिया, वन टेबल स्पून जीरा पाउडर डाल दिया, वन टेबल स्पून हल्दी पाउडर डाल दिया, वन टेबल स्पून से थोड़ा सा कम कश्मीरी चिली पाउडर डाल दिया, वन टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर डाल दिया, वन टेबल स्पून शाही Biryani मसाला और थोड़ा सा चीनी डाल दिया। इसको अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। मसाला बन के रेडी हो गया है। चार चम्मच दूध लिया, दूध के अंदर थोड़ा सा फूड कलर मिला दिया। पाँच अंडे और दो आलू काट के मैंने यहाँ पे बॉईल होने के लिए रख दिया। और दूसरी तरफ चावल को बॉईल करने के लिए मैंने पानी बॉईल होने के लिए रख दिया। जब इसमें उबाल आ जाएगा तब मैं मसाला और चावल ऐड करूँगी। पानी में उबाल आ गया, अभी मसाला ऐड कर दिया। थोड़ा सा ऑयल ऐड कर रही हूँ, एक टेबल स्पून नमक डाल दिया, अभी चावल डाल देती हूँ, अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। ऑयल देने के वजह से चावल एक दूसरे के साथ नहीं चिपकेगा। चावल को मीडियम फ्लेम में 80% तक पकाना है। अंडा और आलू बॉईल हो गया है, गैस बंद कर देते हैं। पैन में ऑयल डाल दिया, प्याज डाल देती हूँ। Biryani के अंदर सबसे ज़रूरी है कि फ्लेवर आए। फ्लेवर आता है प्याज को ढंग से भून। ग्रीन चिली को भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। प्याज ग्रीन चिली फ्राई हो चुका है, अभी उठा लेते। ठंडा होने के बाद इसका कलर और भी चेंज हो जाएगा। चावल देखते हैं, चावल लगभग 80% तक पक गया है। अब इसको निकाल लेते हैं।
चाकू के मदद से अंडे को छोटा-छोटा छेद कर लेते हैं। ऑयल में थोड़ा सा हल्दी डाल के अंडे को फ्राई कर लेते हैं। अंडे फ्राई हो चुका है, इसको उठा लेते हैं। ऑयल में आलू डाल देते हैं। आलू को भी अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। लगभग थर्टी परसेंट तक आलू और अंडा जब बॉईल कर रहे थे तब भी पक गया था। आलू फ्राई हो चुका है, आलू को निकाल लेती हूँ। ऑयल में प्याज डाल दिया, ग्रीन चिली भी डाल देते हैं। अच्छे से भून लेते हैं। भून चुका है। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देती हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर दिया। अभी कटे हुए टमाटो डाल दिया, इसको भी अच्छे से मिक्स कर दिया। थोड़ा सा पानी डाल दिया, अच्छे से मिक्स करके इसको एक मिनट के लिए ढक के रख देते हैं। एक मिनट हो चुका है, इसको एक बार मिक्स कर देती हूँ। अभी जो मसाला मैंने बना के रखा था दही के साथ, वो मसाला डाल देती हूँ। मसाला को भी अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। अच्छे से मिक्स हो चुका है। मसाला को ढक के दो मिनट के लिए पकने के लिए रख देते हैं। दो मिनट हो चुका है। मसाला से ऑयल छोड़ना शुरू हो गया है, इसका मतलब मसाला पक गया है। आलू और अंडा डाल के अच्छे से मिक्स कर देते हैं। इसको ढक के पाँच मिनट के लिए रख देते हैं। पाँच मिनट हो चुका है, पक गया है। गैस ऑन कर दिया। गैस में एक तवा चढ़ा के इसको गर्म होने के लिए रख देते हैं। यहाँ पे मैंने कढ़ाई में घी डाल दिया, अच्छे से मिक्स कर देती हूँ। घी के जगह पे आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हो। चावल डाल देते हैं। फर्स्ट में चावल का लेयर बनाना है, उसके बाद अंडा और आलू डाल देते हैं। फ्राई करा हुआ Onion और ग्रीन चिली डाल देते हैं। थोड़ा सा शाही Biryani मसाला पाउडर डाल देते हैं। वन टेबल स्पून घी डाल देते हैं। दो तीन कड़ी पत्ता डाल देते हैं। आप यहाँ पे धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता भी डाल सकते हो। मेरे पास फ़िलहाल नहीं था इसलिए नहीं डाला। ऊपर से फिर चावल का एक लेयर डाल देते हैं। आपको Biryani में और फ्लेवर चाहिए तो आप केवड़ा जल और रोज़ वाटर यूज़ कर सकते हो। एक ज़रूरी टिप्स मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। मेरे साथ बहुत बार ये हो चुका है। Biryani तो बहुत अच्छा बना है लेकिन आलू बॉयल नहीं हुआ है, इसलिए मैं जब अंडा बॉयल करती हूँ उसी टाइम आलू को भी बॉयल कर लेती हूँ।
सेम प्रोसेस में बाकी का भी लेयर मैंने पूरा कर लिया है, आप देख सकते हो। ऊपर से मैंने तीन टेबलस्पून घी डाल दिया। फ्राई हुआ Onion और ग्रीन चिली डाल दिया। थोड़ा सा कड़ी पत्ता डाल देती हूँ। थोड़ा सा शाही Biryani मसाला पाउडर डाल देती हूँ। अभी लास्ट में जो मिल्क के अंदर मैंने फूड कलर मिला के रखा था वो डाल देती हूँ। इसमें Biryani का कलर बहुत सुंदर आएगा। अभी इसको ढक के तवा के ऊपर रख देती हूँ। कढ़ाई में छीद है, इसको मैं टिश्यू पेपर के मदद से बंद कर दिया। एक मिनट तक इसको हाई फ्लेम में पकाएंगे। उसके बाद पंद्रह से बीस मिनट तक इसको लो फ्लेम में पका लेंगे। पंद्रह से बीस मिनट हो चुका है। अभी इसको चेक करती हूँ Biryani पक गया क्या। देखिए मैं स्पून के मदद से चेक कर रही हूँ और एक बार चेक कर लेती हूँ। क्लीन आ रहे हैं, इसका मतलब Biryani पक चुका है। अब इसको ढक के आधा घंटे के लिए गैस के ऊपर ऐसे ही छोड़ देंगे। आधा घंटा हो चुका है। अभी मैं प्लेट में निकाल के दिखाती हूँ। एक साइड से चम्मच के मदद से आप Biryani को प्लेट में निकाल लीजिए। हल्का हाथों से इसको निकालना है, नहीं तो चावल टूट सकता है और Biryani देखने में अच्छा भी नहीं लगेगा। इसलिए आप हल्का हाथों से Biryani को निकाल लीजिए। अभी मैं Biryani को टेस्ट करके देखती हूँ। माशाल्लाह बहुत अच्छा Biryani बना है। मेरे रेसिपी पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए Bell icon को दबाइए। Thank you.